नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन चैनल पे। दोस्तों, आज की क्लास में 21 नवंबर के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर पर डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ आप पूरा वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। अगर आप नए हैं तो दोस्तों प्लीज़ आप चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन समय मिलते रहें। फेसबुक और टेलीग्राम पर दोस्तों आप हमसे जुड़ जाएगा, हम यहाँ पर रोजाना महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं और क्लास से जो नोट्स, पीडीएफ और अन्य अन्य तरह के वीडियोस आपको इंस्टा मोजो पर मिल जाएंगे, आप यहाँ पर जाके उसे खरीद सकते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम कल का सवाल देख लेते हैं। कल वीडियो के अंत में मैंने आपसे एक सवाल पूछा था। सवाल था कि हाल ही में किस देश ने कृत्रिम सूरज अर्थात आर्टिफिशियल सन का निर्माण किया है। तो कौन से देश ने किया है? चीन ने कृत्रिम सूरज का निर्माण किया है, जो असली सूरज से छः गुना ज़्यादा पावरफुल है, जिसका तापमान असली सूरज से छः गुना ज़्यादा है। और आप सभी ने इसका सही जवाब दिया है। तो दोस्तों इसी तरह आप पूरा वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखा करिए। वीडियो के अंत में हम आपसे हमेशा एक सवाल पूछते हैं जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना होता है। साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक आप जरूर किया करिए। तो इसके बारे में हम ऑलरेडी पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं, अगर आप पिछला क्लास नहीं देखें तो एक बार जाकर पिछला क्लास जरूर देख लीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। आज का पहला प्रश्न हम देखते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि हाल ही में किसे इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार प्रदान किया गया। तो दोस्तों इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार कब दिया जाता है? 19 नवंबर को। और 19 नवंबर को ही क्यों दिया जाता है? क्योंकि 19 नवंबर को इंदिरा गांधी जयंती होता है। और इस वर्ष के लिए इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार जो है किसे दिए गए? मनमोहन सिंह को। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार के लिए चुना गया। पूर्व प्रधान न्यायाधीश टी एस ठाकुर ने मनमोहन सिंह को यह पुरस्कार प्रदान किया। यह पुरस्कार इंदिरा गांधी स्मृति न्यास द्वारा शांति, निरस्त्रीकरण एवं विकास के लिए काम करने वाले व्यक्तियों, समूहों एवं संस्थाओं को दिया जाता है। मनमोहन सिंह को वर्ष 2004 से 14 तक प्रधानमंत्री के रूप में देश के आर्थिक एवं सामाजिक विकास और विश्व में भारत की साख को बनाए रखने के लिए यह पुरस्कार दिया गया। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की अध्यक्षता वाली जूरी ने मनमोहन सिंह को इस पुरस्कार के लिए चुना था। जूरी ने विश्व में भारत के स्तर पड़ोसी देशों के साथ रिश्तों में सुधार और अर्थव्यवस्था में उनके योगदान के लिए यह पुरस्कार के लिए उनको चुना था। अब चलिए एक नज़र हम देख लेते हैं मनमोहन सिंह के संदर्भ में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो हम देख लेते हैं। मनमोहन सिंह का जो जन्म हुआ था वो 26 सितंबर 1932 में हुआ था। मनमोहन सिंह भारत के तीसरे ऐसे प्रधानमंत्री थे जिन्होंने पीएम के रूप में अपने दो कार्यकाल पूरे किए थे। मनमोहन सिंह आरबीआई के मतलब बाहर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर रह चुके थे। मनमोहन सिंह भारत के तेरहवें नंबर के प्रधानमंत्री थे। पीवी नरसिम्हा राव के समय जब पीवी नरसिम्हा राव जो है प्रधानमंत्री थे तो उस समय ये वित्त मंत्री थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ। इस समय एलपीजी आया था, एलपीजी भारत में आया था। एलपीजी मतलब लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, मतलब उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण इस समय भारत में आया था। देखिए भारत जो है नब्बे के दशक में आ, क्या था, एक बंद अर्थव्यवस्था थी, मतलब कोई भी बाहर के जो प्रोडक्ट होते थे आसानी में आसानी से भारत में नहीं आ सकती थी और भारत में जो भी व्यवसाय होता था एक परमिट व्यवस्था थी, मतलब हर चीज़ों की परमिशन गवर्नमेंट से लेना पड़ता था, लाइसेंस राज था। तो ये व्यवस्था इनके समय दूर की गई और काफ़ी योगदान रहा था भारत को आगे बढ़ाने बढ़ाने में। तो भारत की जो अर्थव्यवस्था थी वो पूरी तरह से ख़राब हो गई थी, तो इनके कारण भारत जो है काफ़ी ग्रो किया था। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। मनमोहन सिंह दुनिया के जाने माने अर्थशास्त्रियों में गिने जाते हैं। इन पर एक पुस्तक लिखी गई है द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, और इन पर एक मूवी भी आ रही है जिनमें मनमोहन सिंह का किरदार कौन निभा रहे हैं, अनुपम खेर जी। और इनके जो राइटर है इस पुस्तक के वो कौन है, संजय बारू। तो ये इनके राइटर हैं। अब दूसरा प्रश्न हम देखते हैं। आज का दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जर्नल में प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार जलवायु परिवर्तन के कारण ही सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हुआ था? देखिए सिंधु घाटी का पतन कैसे हुआ, इसमें काफ़ी मतभेद है। तो अभी हाल ही में एक पत्रिका में प्रकाशित हुआ है, हाल ही में एक शोध हुआ है, तो जिसके अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का पतन का कारण बताया गया किसे, जलवायु परिवर्तन को। तो ये किसमें बताया गया, क्लाइमेट ऑफ द पास्ट में। तो चलिए इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। हाल ही में किए गए अध्ययन में पाया गया कि जलवायु परिवर्तन के कारण ही सिंधु घाटी सभ्यता का विनाश हुआ था। शोधकर्ताओं ने समुद्री जीवाश्म और इसके डीएनए का उपयोग करके यह निष्कर्ष निकाला है कि जलवायु परिवर्तन के प्रकोप के कारण ही हड़प्पा सभ्यता की समाप्ति हुई थी। यह अध्ययन क्लाइमेट ऑफ द पास्ट पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। तो ये पत्रिका का अपना नाम याद रखिएगा, क्लाइमेट ऑफ द पास्ट पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। वैज्ञानिकों के एक अंतर्राष्ट्रीय समूह द्वारा किए गए इस अध्ययन का शीर्षक क्या था, न्यूग्लेशियस क्लाइमेट एनॉमलीज एंड हड़प्पाई मेटामॉर्फोसिस, ये इसका शीर्षक था। सिंधु घाटी के तापमान तथा मौसम के पैटर्न में बदलाव की वजह से ग्रीष्मकालीन मानसूनी बारिश में धीरे धीरे कमी आने लगी, जिस वजह से हड़प्पाई जो है वो शहरों के आसपास कृषि कार्य यहाँ पर करना मुश्किल हो रहा था और यहाँ से जो है वो छोड़कर हिमालय के निचले स्तर में स्थित छोटे गांव की तरफ जाने लगे थे। शोधकर्ताओं ने कहा कि इस तरह की मौसमी परेशानियों के चलते संभवतः सभ्यता का खात्मा भी हुआ था। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों हो सकता है, इसे ध्यान में रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। तीसरा प्रश्न हम देखते हैं, हाल में भारतीय शटलर लक्ष्य सेन ने जूनियर वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप में निम्न में से कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने जूनियर वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है। याद रखिएगा, कांस्य पदक लक्ष्य सेन ने अभी हाल ही में जीत लिया है।
भारत के शीर्ष जूनियर शटलर लक्ष्य सेन ये मात्र सत्रह वर्ष के हैं। इन्होंने कनाडा के मार्कहम में आयोजित विश्व जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2018 में कांस्य पदक जीता है। सेमीफाइनल मैच में इन्होंने किसे ए, किसने इनको हराया तो ये भी हम देख लेते हैं। एकल सेमीफाइनल मैच में वह शीर्ष खिलाड़ी और थाईलैंड के विश्व जूनियर नंबर एक कुनलावुत से हार गए। ठीक है, तो कितने कितने से हारे आप देख सकते हैं। प्रतिष्ठित टूर्नामेंट में यह सेन का पहला पदक भी है, तो ये भी ध्यान में रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, आज का चौथा प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न है, हाल ही में भारत का उनचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह की शुरुआत कहाँ पर हुई? तो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह की शुरुआत कहाँ पर हुई है? गोवा में ये शुरुआत हुई। कौन से संस्करण है ये? उनचासवां संस्करण है इस महोत्सव का। भारत का उनचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह गोवा में श्यामा प्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियम में उद्घाटन समारोह के साथ शुरू किया गया। नौ दिवसीय कार्यक्रम 68 देशों की 212 फिल्मों का प्रदर्शन करेगा। द एस्परन पेपर जो है उद्घाटन फिल्म है। सील्ड लिप्स समापन होगी। चैतन्य प्रसाद महोत्सव निदेशक हैं, जबकि इजराइल फोकस देश है। झारखंड इस वर्ष का फोकस राज्य है, तो फोकस देश इजराइल है। फोकस राज्य कौन सा है, मतलब किस पे फोकस किया जाएगा? झारखंड पे। द अदर स्टोरी समेत दस इजरायली फिल्मों को I F F I, इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, international film festival of India में प्रदर्शित किया जाएगा। अनुभवी इजरायली फिल्म निर्माता डैन वोलमेल को इस वर्ष लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के लिए चुना गया है इनको, तो इनका नाम आप याद रखिएगा। अब आगे देखते हैं गोवा कहाँ पर है और इसके संदर्भ में जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उसको हम एक नज़र देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर गोवा है, इसकी राजधानी पणजी है और भारत का सबसे छोटा राज्य है। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से अगर बात करें तो सबसे छोटा राज्य है गोवा। गोवा की राजकीय भाषा है कोंकणी और यहाँ पे जो प्रमुख नदियाँ हैं गोवा की मंडोवी, जुआरी। गोवा में मात्र दो जिले हैं, बहुत छोटा राज्य है, मात्र दो जिले हैं। स्वतंत्रता के बाद भी गोवा पुर्तगालियों के कब्जे में था, जिसे 1961 में मुक्त करके दमन और दीव के साथ मिलाकर केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था। तो 1961 में ये आज़ाद हुआ था, ये काफ़ी बार पूछा जा चुका है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि गोवा को कब पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ, तो 1987 में गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था। आगे बढ़ते हैं, आज का पांचवा प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न है, पंजाब में भी हाल ही में हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाया गया है, तो ये आपको बताना है कि कौन से नंबर का ये राज्य हो गया हुक्का बार में प्रतिबंध लगाने वाला, तो ये तीसरे नंबर का राज्य हो गया। चलिए देखते हैं पहले और दूसरे नंबर पे कौन थे। पंजाब हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाने वाले देश का तीसरा राज्य बन गया है। इससे पहले महाराष्ट्र और उसके बाद गुजरात पर भी हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाया गया है। इसका उद्देश्य जो है राज्य में तंबाकू से होने वाले रोगों की रोकथाम करना, ये इसका उद्देश्य है। आगे बढ़ते हैं, छठा प्रश्न देखते हैं। आज का छठा प्रश्न है, हाल ही में किस देश में कबीलों की न्याय प्रक्रिया को आतंकी गतिविधि घोषित किया गया?
तो कबीलों की एक न्याय प्रक्रिया होती है, उसका नाम भी हम देख लेंगे। उसको आतंकी गतिविधि घोषित कहाँ पे किया गया? इराक में घोषित किया गया इस प्रक्रिया को आतंकी गतिविधि। इराक के सुपीरियर मजिस्ट्रेट काउंसिल ने शक्तिशाली कबीलों के बीच प्रचलित कबायली न्याय प्रक्रिया देगा आशाइरिया, तो ये इस प्रक्रिया का नाम था, को आतंकवादी गतिविधि माना है, जिसके लिए मृत्युदंड की सजा भी दी जा सकती है। इराक देखिए कहाँ पर इराक है, टर्की, सीरिया, सऊदी अरबिया, ये सब इसके पड़ोसी देश हैं। यहाँ पे इराक है, इसकी राजधानी बगदाद है, बगदाद इसकी राजधानी है और इसकी मुद्रा क्या है, इराकी दिनार इसकी मुद्रा है। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। सातवां प्रश्न है, हाल ही में किसने एयर सेवा 2.0 वेब पोर्टल लॉन्च किया? तो किसने किया है? सुरेश प्रभु ने ये सेवा लॉन्च किया है। चलिए इसके बारे में जो भी खास बातें हैं हम देख लेते हैं। केंद्रीय नागरिक उड्डयन एवं वाणिज्य व उद्योग मंत्री सुरेश प्रभु और नागरिक उड्डयन राज्य मंत्री जयंत सिन्हा ने 19 नवंबर को नई दिल्ली में एयर सेवा 2.0 वेब पोर्टल और मोबाइल ऐप का उन्नत वर्जन लॉन्च किया है। एयर सेवा के उन्नत एवं बेहतरीन वर्जन का संचालन वेब पोर्टल के साथ साथ एंड्रॉयड और आईओएस, ठीक है, आईओएस जो आईफोन में चलता है और एंड्रॉयड जो हम एंड्रॉयड स्मार्ट स्मार्टफोन में चलाते हैं, ये हो गया। दोनों तरह की प्लेटफॉर्म पर प्रभावशाली मोबाइल ऐप के जरिए किया जा सकेगा। इससे यात्रियों को बाधा मुक्त एवं सुविधाजनक हवाई यात्रा करने का आनंद मिलेगा। जयंत सिन्हा ने चेन्नई हवाई अड्डे पर चैंपियन पुरस्कार भी दिए, जिसमें एक वर्ष में 100% शिकायतों को समय पर निवारण करना शामिल था। तो चेन्नई को मिला ये पुरस्कार। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। आठवां प्रश्न है, हाल ही में कहाँ इंडो जापान बिजनेस काउंसिल का बिजनेस फेस्टिवल आयोजित किया गया? तो ये कहाँ पर किया गया? पुणे में इंडो जापान बिजनेस काउंसिल का बिजनेस फेस्टिवल जो है आयोजित किया गया था। भारत जापान बिजनेस काउंसिल का बिजनेस फेस्टिवल हाल ही में 17 नवंबर को पुणे में आयोजित किया गया था। इंडो जापान बिजनेस काउंसिल ने 17 और 18 नवंबर 2018 को पुणे में अपने तरह के व्यावसायिक त्योहारों में से पहले कोची, ये नाम है कोनिची वा पुणे की मेजबानी की। फेस्टिवल का उद्देश्य भारत और जापान के बीच निवेश को बढ़ावा देने, व्यवसायों और सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देना, ये इसका उद्देश्य था। अब देखते हैं जापान कहाँ पर है। मैप में आप देख सकते हैं यहाँ पर जापान है। जापान को उगते हुए सूरज का देश भी कहा जाता है। इसकी राजधानी टोक्यो है, इसकी मुद्रा है जापानीज येन और यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? शिंजो आबे यहाँ की राष्ट्रपति हैं। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं। नौवां प्रश्न है, हाल ही में दुनिया के 60 वैज्ञानिकों ने वोटिंग करके किस माप इकाई के सबसे बड़े पैमाने या मानक को हटाने की स्वीकृति दे दी है? तो किस माप को भी आ, किस माप पे बदलाव करने पे बात भी चल रही थी, तो इसको याद रखिएगा किलोग्राम, ठीक है। और इसके बारे में भी हम चलिए देख लेते हैं।
फ्रांस में दुनिया के 60 वैज्ञानिकों ने वोटिंग करके किलोग्राम के सबसे बड़े पैमाने या मानक को हटाने की स्वीकृति दे दी है, यानी अब एक किलोग्राम का वजन बदल दिया जाएगा। बता दें, किलोग्राम को मापने वाली वस्तु फ्रांस की राजधानी पेरिस में एक तिजोरी के अंदर रखी गई है। ये प्लेटिनम से बनी हुई, आप इस इमेज में देख सकते हैं, प्लेटिनम से बनी एक सील है जिसे ली ग्रैंड के इसका नाम है, ये कहा जाता है। यह एक सिलेंडर है और इससे ही इंटरनेशनल प्रोटोकॉल किलोग्राम माना जाता है। अब तक इसे एक किलो के सबसे सटीक बात के रूप में माना जाता था। फ्रांस के वर्साइल्स में आयोजित वैज्ञानिकों के एक सम्मेलन में ज़्यादातर वैज्ञानिकों का कहना था कि किलोग्राम को यांत्रिक और विद्युत चुंबकीय ऊर्जा के आधार पर परिभाषित किया जाना चाहिए और फिर वोटिंग के जरिए इस प्रस्ताव को मंजूरी भी मिल गई। अब चलिए देखते हैं आगे कि इसमें जो है बदलाव करेंगे तो क्या असर हो गया। देखिए, हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा उतना, जो है बहुत ही कम ऐसा इसमें दिखेगा चेंजेस, लेकिन ये वैज्ञानिकों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा, काफ़ी असरदार होगा, क्योंकि उनके लिए पॉइंट्स की भी वैल्यू एक आ, मतलब बहुत काम की चीज़ होती है उनके लिए। अब क्यों बदली गई परिभाषा, इसको हम देख लेते हैं। ली ग्रैंड के ये जिसका हम वो जो पर्टिकुलर चीज़ था जिसका नाम मैं आपको बताया था, एक सौ उनतीस वर्ष पुराना बाट है, क्योंकि इस बाट का क्षरण हो रहा था। कुछ साल पहले इस, इस एक किलो के बाट में 30 माइक्रोग्राम का फ़र्क आया था। ये फ़र्क चीनी के आ, सिर्फ एक चीनी के दाने जितने जितना है, लेकिन विज्ञान की दुनिया में ये फ़र्क बहुत बड़ा है। तो इसलिए मैं आपको बताया कि इसका जो बदलाव होगा उसमें आम आदमी को कोई परेशानी नहीं होगी और कुछ दिक्कत भी नहीं होगा, लेकिन वैज्ञानिकों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। मई 2019 के बाद मीटर और सेकंड के साथ साथ कुछ और इकाइयों के मानकों की परिभाषा में भी बदलाव हो सकता है। अब आगे देखते हैं, आज का आखिरी प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। कौन सा देश राष्ट्रमंडल समूह में पुनः शामिल होने जा रहा है? तो मालदीव जो है वो राष्ट्रमंडल समूह में पुनः शामिल होगा। कुछ साल पहले ये छोड़ गए थे, तो इसको भी हम देख लेते हैं कि क्यों इन्होंने छोड़ा था और अब कैसे ये जुड़ गए। मालदीव कैबिनेट ने तिरपन देशों के राष्ट्रमंडल समूह से वापस होने के दो वर्ष बाद राष्ट्रमंडल समूह में पुनः शामिल होने की मंजूरी दे दी है। घोषणा मालदीव के नए राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह ने किया है। अब प्रस्ताव संसद में अनुमोदन के लिए भेजा जाएगा। भ्रष्टाचार पर दबाव बढ़ने और मानव अधिकारों का हनन करने के बीच देश ने अक्टूबर 2016 में पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यम, यमीन ने प्रशासन के दौरान राष्ट्रमंडल समूह को छोड़ दिया था। तो इस बार ये पुनः जुड़ जाएंगे। मालदीव देख लेते हैं कहाँ पर मैप में देखिए, यहाँ पर मालदीव है। मालदीव की जो राजधानी वो माले है और यहाँ पे कौन सी करेंसी चलती है, मालदीवियन रुपया।
कुछ अन्य महत्वपूर्ण समाचार हम देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में नारी सशक्तिकरण संकल्प अभियान या महिला सशक्तिकरण अभियान शुरू किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरियाणा के गुरुग्राम स्थित सुल्तानपुर में कुंडली मान मानेसर पलवल वेस्टर्न फेरी पेरिफेरल एक्सप्रेसवे में कुंडली मानेसर खंड का उद्घाटन किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 नवंबर को दिल्ली में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सुधार हेतु नया कार्यक्रम शुरू किया है। आरबीआई ने पूंजी अधिशेष के मुद्दों की निगरानी के लिए विशेषज्ञ पैनल स्थापित किया। एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग, जिसे हम एपेक कहते हैं, इसका सम्मेलन, शिखर सम्मेलन Port Moresby Papua New Guinean राजधानी में आयोजित किया गया। एपेक के 21 देशों में से सबसे गरीब पापुआ न्यू गिनी ने पहली बार शिखर सम्मेलन की मेजबानी की, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों, आज का सवाल जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है, इसका हम पढ़ लेते हैं कि कौन सा सवाल है। हाल ही में भारत रूस संयुक्त अभ्यास इंद्र 2018 कहाँ आयोजित किया गया, ये आपको बताना है। तो दोस्तों प्लीज़ इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।